उबलते हुए दूध में जब हम डाल देते हैं थोरा सा विनिगर या फिर लेमन जूस तो बन जाता है पनीर येस पनीर बनता कैसे है वेल जैसे कि हम सभी को पता है कि मिल्क एक कोलोईड है और कोलोईड का फॉर्म हमेशा डेपेंट करता है इसके पी-एच पे जैसे ही हमने इस पे लेमन जूस या विनिगर डाल दिया तो इसका पी-एच घट गया ये मिल्क आसिडिक बन गया और इसकी अब हमें क्या चाहिए हमें तो चाहिए पनीर तो चलो इसे छांट लेंगे और फिर हो जाएगा हमारा पनीर तयार तो बन गया ना पनीर और पता भी चल गया कि दूद से पनीर क्यों और कैसे बनता है